नमस्कार इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चे के मुँँ में छाले होने के कारण क्या क्या होते हैं या किन किन वज़ा से बच्चों के मुँँ में छाले होते हैं तो छाले होने के बहुत सारे कारण होते हैं बच्चों में जैसे पहला है बच्चों के सरीर में जब पानी की कमी हो जाती है तो इसके वज़ा से भी बच्चों के मुँँ में छाले होने शुरू हो जाती है दूसरा बिटामिन्स की कमी हो जाने पर भी बच्चों के मुँँ में छाले होने लगते हैं तो इसके लिए आपको हर एक वचीच खिलानी है जिससे उन्हें परियापत रूप से विटामिन्स मिले उनके सरीरों को तीसरा कारण है पेट गर्म होने के कारण अगर कुछ खाना खिलाते हैं बच्चे को आप और वह पेट गर्म कर देता है या किसी चीच से बच्चों का पेट गर्म हो जाता है खाने के वज़े से तो इसके वज़े से भी बच्चों के मुँँ में छाले होने लगते हैं पेट में अगर गर्मी रहेगी तो बच्चों के मुँँ में छाले होने लगते हैं चथा आईरन की कमी के कारण भी बच्चों के मुँँ में छाले होते हैं ऐसे में आप बच्चों को आईरन वाली चीजे प्रयापत रूप से खिलाईए ताकि उसमें उनके मुँँ में छाले ना हो तो इसके वज़से भी बच्चों के मुँ में छाले होते हैं और बच्चे पर रह जाते हैं तो एसे में आप कुछ चीजे हैं जिसे खिला कर ठीक कर सकते हैं आप मधूरस चटा सकते हैं इस समय पर मधूरस अगर आप बच्चे को इस समय पर खिलाएंगे तो वह थोड़ी देर के लिए छाले से रहात देगा तो इस तरह से ये कारण है बच्चों के मुह में छाले होने के तो इस बात का आप ध्यान रखे और वीडियो पसंद आता है आपको मेरा तो चैनल को जरू सब्सक्राइब किजए ऐसी और वीडियो के लिए धन्यवाद